ये रहे आप और मैं हुँ दुब्या और आप सभी कर सागे थे मेरे चानल वे साले गुल्स लाइफ पे ताल चले हम हलो एवरेवन वेलकम बैक टू मैं चानल सो अभी मैं हिलते डुलते जा रही हूँ अपने ओफिस ट्रिप के लिए जोकी है नैनी ताल के बगर में भीमताल डिस्ट्रिक के पास और मैं कर रही हूँ सुबर सुबर टोटो की सवारी और मेरा चेहरा है बिना मीकप का इसलिए इतना उदास उदास लग रहा है मैं आके बैट चुकी हूँ अपने बस के अंदर और वी रहे हमारे और के अंदर डिफरेंट टीम्स और यह शिरू हो गई हमारी जर्नी भीमताल के तरफ से सो नोईडा से भीमताल जानी के लिए हम सुबह करीब आठ साड़े आठ बचे तक निकले थे और हम भीमताल पहुचे थे साड़े चार के आसपास बीच में बस कई बार रुकी थी और कई स्टॉपच पे जैसे यह हम लुके थे एक मोगा रेस्टों में जहां हमने चाय नाश्टा करा और उसके बाद फिर हमने दुबारा अपनी जर्णी शुरू की अभी मैं आपको दिखा रही हूँ बस के बाहर का व्यू जो की बहुत सुंदर होस्ट चला था आप मौसम ही देख सकते हो कि पहाडी लाकों पे जाते हुए मौसम कितना ठंडा हो जाता है और सब इन ग्रीनरी आपको देखने को मिलती है हरी तरफ लोग यहां से हो चुका था पहाडी लाकों बस पहाड पे चड़ रही थी और यह मैं रिकॉर्ड कर रही थी कैमरा तीछे से बहुत ज़रा कमेंट्स आ रहे थे कि कही मेरा फोनी ना गिल जा फोनी ना गिल जा लेकिन मैं अपने तो हमती इंसान है ना इसले अपनी फोन की आजी लगा कि इसारे व्यूस रिकॉर्ड करा यह मांटें पीज टॉस जो कि बीच के रास्ते में से और यह है जब हमारी बस पूरी ऊपर चड़ गए थी वहां का नजारा बादाल पहार नदी आसमान हर कुछ यह है अपुछ बिना मेकप के थोब्रेश के साथ जो कि बहु अब हम आ चुके हैं अपने रिजॉर्ट के बाहर का व्यू सबी तीम अंदर जा रही है और मैं शूट करते करते अंदर जा रही हूँ हम घुसे में इंगे के अंदर और यह हो रहा हमारा स्वागत कब सिरफ वाले जूस के साथ यह रही से शेक्वेरियम यह रास्वें पूल और अब हम यहाँ से सीधे दोड़ दोड़ के जाएंगे खाने के लिए आने खाने करें, तब हमें रिजूट पोचे से खाना यह खाने पर तूट पढ़े हैं अुछ पार बाग वाजीब से के की रिजूट के सामने जो वाश्यूम था एग वाश्यूम पे गेश्ट के इंदर ही में साथ यूनीक सा था और यह हमारा दाइंग अरिया है जहां पेख पूजा करेंगे बाद में कोई काम दूजा स्टार्ट करेंगे जो फिर हाल यह सब लोग बैख चुके हैं पेख पूजा करने चुलिए और आपके रूम के तरफ यह हमारा कमरा यह तीवी यह हमारा सामान यह हमें बेड, पानिक बाटल, फोन, टेबल चेर्स, यह कुछ कोफी, इसमें है चीनी, बूद, पानिक बाटल दो दे दी और यहां से है यह विंडो व्यूव, जोसी है बहुत विशानदार, मैं तो इस रूम की सब से बेस्टी यह है कि आप रूम से जेख सकते हो, पहारो का नजारा, यह है एक आरमीरा, इसमें मैंने अपना किस समान भराया और हमें दिखाती है आपको बाल्किनी व्यूव, जो कि सबसे अच्छा व्यूव है यहां का तो इस वीव ऑफ बालकुनी, तो हम जुड़ाइ पालकिनी और रास्ते में कुछ कुछ दिखेतों के चरते हम पुचे हैं यहां पर कर शाड़ है तो खाना पिना खाके हम सिरा रूम में आ चुके हैं, अब हमस्ँ हारेस करेंगे, तो चरह पे में अगए लिगाएंगे अग्षे नीचे जाएंगे टीम बिलिग अक्टिविटीज के लिए and just see the school go sick the must be better यहां अपन बेट पे मस्ट उदने की प्राक्टिस कर रहा है बट हर अटन्ट फेल हो जा रहा है पर फाइनली अप उन कूद के लिखाएगा एला अटन्ट फेल हुआ तो क्या हुआ अप उनका भी हार नहीं मानतार पॉफट गिरने वाला व्यू रिकॉर्ड करेगा एक बार और एक बार और अब यह लास्ट टाइम अब यहां पर उनकर के दिखाएगा वान तू त्री यहां पर सब को मेरे रूम में कठा हो के क्लूडो खेल ला है और मैं सीख रही हूँ और यह है फोर स्टार होटल के अरेंजमेंट यहां पर अभी रात रात को लाइक चली गए और खूब मज़ा आ रहा है अंधेरे में और हम सभी सोच रहे है कि कोई तो लाइट जला दो बट बाहर का वी मस्त है अंदर अंधेरा कायम है अभी तक पिल्हार शलीने शलफ और जला दिया जिसससे अंधेरा दूर इढ्याब कायम को शलीने नकाम कर दिया है अब आप अचुके रड़ी और अब जा रहे है नीजे इस उटल को एक स्वोल कर लिए किरियो यहां पे मेरे फ्रेंड जो हो रहे हैं यह है बालकनी का व्यूज अब अब होचुके यह शाम साम के सारे छे बज रहे है और यह भीमताल का व्यूज यहां पर मेरा जो रूम है व चाहे है जा आुज जाना है वहाँ पर चाही है यह है बजाँ बालकनी के लिए यहां बेख यह हूरी है हमारी तीम जो चाही खरेंब धिना चाही कर लीह है और मेरा फोकस है व्यूज चाही के आने पर उसके बाद मैं चाहाइ हो, शरू करूंग तब-कष मैं रिकृर्डिं हमने लाइम लगा दी है चाय को पाने के लिए ये बंडे कर रहे हैं अब चाय के यार और हम कर रहे हैं चाय मिलेगा वीच नर्म नर्म बिस्कित के साथ ये है होटल का स्वीमिंग पूल ये है स्वीमिंग पूल के उपर की सीलिंग और मैं ले चलूंगी आपको गेम्स रूम में यहां पे है पोल टेबल और टेबल पैनर बाकी होटल में और कुछ नहीं है हम लोग होटल का पुरा टूर कर रहे हैं कि होटल में कौन कौन सी चीज है होटल को सिर्फ हम अंदर से देख रहे हैं ये है होटल का इंटिरियर बाहर नहीं जा सकते कि कि बाहर हो रहे हैं जोर जोर से बरसाथ तो अभी मैं चल नहीं हो पने रूम के तरफ, उसके बाद हम सब गादर होंगे आठ बजे गीजे नाइस पे, जहां हम सब तमक्त मक्त के नाचेंगे और अपनी हद्यों को दुखाएंगे यहां पर मेरे सारे खलिक्स बैट के मज़ाए जा रहे हैं, बास्चीत कर रहे हैं और मेरा फोकस सर्फ सर्फ खाने पर है, तेकि इस ताइब मेरे लिए सबसे रदा जररी खाना है, और कुछ नहीं और मैं यहां पर डाइटिं के घगजिया उड़ाते हुए अधर के लिए गुडबाइ, दो लाइक, शेर और सबस्क्राइब